अब सिरब पता तो लगाओं कि ये वेपन किश मेटल चे बना है लकाब पोश्की सच्चाई तो हमने छुपा लिए लेकिन तिम्नासा ने मेरे नहले का जवाब दहले से दिये यहां तक की मेरी सच्चाई जानने के लिए उसने मुझे ही अगवा कर लिया तुम्ही बारविर हो तुम्ही नकाब पोश्चो इसलिए कह रहा हूं तेम्नासा के आने से पहले बिला दो मुझसे अब हाथ मिलाने के लिए हाथ तो खुलना पड़ेगा तुम्नासा के भवर में फस्ते हूँ मैंने भी द्रिश्यम का इस्तमाल करती है अपनी परच्षाई को तिम्नासा के पास भेज कर मैं नकाब पोश्च बन के विवान की मदद के लिए पहुँच गया एक तरफ मुझे तिम्नासा की नजरों से बचना था और दूसरी तरफ विवान का शक भी दूर करना था इसलिए देवू की परच्षाई को और नकाब पोश्च को मुझे अंत में एक करना पड़ा और ऐसा करने के लिए मैंने उसी तरकीद का इस्तमाल किया जिस तरकीद से कोई जादू कर लोगों को धुके में डाल देता पिछले कुछ दिनों से तुम तलबार की धार पर चल रहे थे बालवीर लेकिन अब तिम्नासा से लेकर विवान तक हर किसी को विश्वास हो चुका है ये देवू और नकाब पोश्च दो अलग लोग है किसी दूसरी प्लैनेट से आया है लेकिन अकर लगाब पुश्च दर्थी का रहने माला है तो उसका ही हत्यार किसी दूसरे लोग से कैसे हो सकता है इतने सारी महनत के बाद अजाखिरकार वो देना गया जब सर्वकाल ने मुझे उस छुपी शक्ति के बारे में एक सुराग थिया कैसा सुराग बालवेर ये सुराग एक पहली के रूप में वो छुपी शक्तियें कैसे जीव में जो खुदी अपना पिता है खुदी अपनी माता है सेक्डो वर्ष पुराना है खुद अपना विधाता है ये तो बहुत ही जटल पहली है इसे सुल्जानी में बहुत समय लगेगा बालवेर और ये तुम्हें खुदी सुल्जानी होगी क्योंकि भागय ने ये पहले तुम्हारे हाथों में सौंपी है ठीक है शौरी लेकिन इस पहली के अलावा भी एक और पहली है जो मुझे कमसे परिशान की जा रही है कौन सी पहली भारत नगर में कोई है जो मुझ पर नज़र रखे हुआ है यहां तक ही उसने मेरे कमरे की भी तलाशी नी है आपको क्या लगता है शौरी कौन हो सकता है ये जासूस ये अस्टर तो नकापोस का है ये जासूस जो कोई भी है लेकिन तिम्नासा के द्रिष्टी भ्रम जादू के पीछे चुपा होने के कारण मुझे उसकी पहचान नहीं पता चल पा रही है क्या हुआ बालवीर ये तो उस नागनी का जहर है हाशौरी परी जहर दिरे दिरे मेरे शरीर में फैलता ही जा रहा है मैंने अपने जादू से इसे ठीक करने की कोशिश की लेकिन कोई इसे नहीं हो रहा है इन दिव्वे जीविनी पधों के पत्ते मसल कर तुम अभी अपने धाओ कर लगा पालवी इस दिव्य जीविनी की असर से जहर फेलना तो बंद हो क्या है लेकिन अभी भी मेरे हाथ से जहर नहीं उतरा जहर का तुमारे शरीर से पूरी तरह बाहर निकलना आवश्यक है नहीं तो धीरे धीरे इस दवा के प्रभाव खत्म होने लगेगा तो शौरी नागिनी के इस जहर को पूरी तरह से मेरे शरीर से कैसे निकला जा सकता है ये विश्ट नागिनी के सर्पने तुमारे शरीर में डाला है इसलिये इस जहर को तम्हारे शरीर से पूरी तरह वो ही निकाल सकती है लेकिन नागे नहीं जहर को मेरे शरीर में से खुद क्यू निकाले की मुझे विश्वास है तुम कोई नो कोई उपाय निकाल लोगे बालवीर आँ आँ मा शारी इसका तो मैं हल ढून लूँगा लेकिन मा कैसी पुछले कुछ दिनों से अपनी पहचान छपाने में में अगरी लोग नहीं आ पाया इसलिए इतने दिन हो गए लेकिन वह से भी नहीं मिल पाया बाल पर एक स्थती पहले से अच्छी है लेकिन उने पूरी तरह स्थोनी में थोड़ा और समय लगेगा बाल वीद ठीक है शौरी आप मा का ख्याल रखेगा खुश रहो बाल वीद खुश रहो शौरी जल्दी ही फिर मिलेंगे अगर इंके जैसी ममता और प्यार से भरी मा संसार के हर बच्चे को मुझ जाए तो इस संसार में तिमना सा जैसी पुराई का कभी जन्मी नहीं हो पाता मा अरे देबू तुम आ गए विट्टा दवाई लाए हो उससे फ़रक हुआ कुछ दिखाओ मा डॉक्टर ने दवाई नहीं संजीन नहीं बूटी दिये ये देखो हाथ में घावतो क्या निशान भी नहीं बचा एकदम साफ हो गया और दर्द भी नहीं हो रहा है अब देखो न मा उससकीन एकदम चमक रही है है न ममी ममी मुझे बहुत भूख लगे चल दिखाना लगे न हाँ हाँ लारे कहां रह गई ममी क्या हुआ भईया टेबल पर इतने टेस्टी खाने रखा और आप इस वेपन को क्योग हो रहोan हो ये ये तो लगा पूश्का आती या रहना शais ओ सुपरोश्ट नहीं है इतनम पड़ा जोराग बिला है जिससे मैं लगाब पोष्ट थक भोहाच चगता हूँ हमें उस नकाब पोष्ट को किसी भी हालत में ढूनना होगा लेकिन क्यों? क्यों ढूनना होगा तिम्नाशा? नागिनी के साफ ने उसे डसी लिया है ना? बहुत जल्द उपनी मौछ से मिलना ही मनना है नहीं बहिमार! मुझे उनकाब पोष्ट जिन्दा चाहिए क्योंकि मुझे उससे एक सवाल का जवाब चाहिए कैसा जवाब? इस सवाल का जवाब की सरकाल ने उसे कौन सी पहली बताई है जिसे सुल्जा कर वो छुपी शक्ति तक पहुँच सकता है जवाब चाहिए तुम्हार? जहरी ने पेड को अगर काट भी दिया जाये ना भेमार तो भी उस पर से नए पत्ते निकलने की संभाब ना होती है इसलिए मैं उस नकाब पोष्ट को मारने से पहले ये जानना चाहती हूँ कि उसकी जड़े कहां तक पहली हुई है क्या सुरक मिला है तुम्हें? यही कि यह वेपन चस मेटल से बनता है वो धरती पर मिलता ही नहीं है तो जरूर यह किसी दूसरे प्लैनेट या लोक से आया होगा इसका मतलब क्या हुआ पता है? क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि अगर इवेपन किसी दूसरे प्लैन memes रहा है, तो हो सकता है कि नकाब पोष्ट भी किसी दूसरे लोग से आया हूँ ये तो विर लोग के धाथू से बना हथ्यार है अगर विवान को पता चल गया, तो ये नकाब पोष्ट की सच्चाई तक पहुचने में देर नहीं करेगा. मैं अभी वीरलोग जगर परियों से इस मेर्टेल की परे में इन्फोरमिशन लिकर आदा हूँ. कब तक अब त्यान रखना की मम्मी मुझे जाधा मिश्टा करें, ठीक है? मुझे विवान को अभी रोकना पड़ेगा, थम जाए पाओ, रुख जाए जाच, रोख लो करोनाची इसको आप आज. विवान! ये क्या? तुम डिनर टेबल पर बैठने वाला था या डाइब मानने वाला था? वह ममी, क्या है ला? ये आपका खाना देखने में इतना टेश्टी लग रहा है? तो आज तुम एंगम जम की खाऊंगा. तो इसलिए पेट में जगा कर रहा था है, वाम अप करके. पेट में जगा करने के चक्कर में खाना ठंडा हो जाएगा, चलो आओ, बैठो तुम लोग सब, खुशी? बात तो सही है, मतर पनीर का डेश्ट ठंडा होने की बाद साड सॉंग जैसा हो जाएगा, ओके, दिनर करके ही चला जाओंगा भी लोग. इसकी ना बने कोई बात, मा के पास कटे इसकी पूरी रात. वैसे विवान, मैं ही सोच रही हूँ कि तू और खुशी आज रात को मेरे साथ सोना, ताकि मैं तुम दोनों को लोरी गा कर सनाओ. क्यों? क्यों क्या? मा हूँ तुम्हारी, तुम पर लाड़नी चता सकती क्या? हाँ ममी, मुझे भी आपकी लोरी बहुत पसंद है. मुमी के दिल में आज ही इतनी ममत्या पड़ानी थी. आज तो तू वीलुक नहीं जा पाएगा विवान. पर दू पर दू पर मुझे नहीं की लिए यह सब पहना हुआ हैं मुझे आपने मुझे इसे जोकिम बरे जगब कर क्यों बेजा? सीधा-सीधा बताओ तू उबढ़क क्या हुआ? राजा, दुरसल बात यह है, आजकल धर्थी लोग पर एक खतरनाक विशानू कहला हुआ है, इसका नाम है कोबोना विशानू धर्थी वाले उसे कोबोना वायरेस बोलते है, बहिरानी ने मुझे उस चगा दे जाता, जहांसे वो विशानू और उसका इलाज मिल सके ये बताओ तौबा-तौबा के तुम्हे उस जगह का पता चला या फिर ऐसे ही मूर्खों की थरा खाली हात लोटाए हो आज जगह का तो पता चल गया भैरानी? लेकि मैं क्या कह रहा हूँ? आप वहां मोज जाईए? क्योंकि वहां जाना मतलब मोज से खेलना है जाना तो पड़ेगा तौबा-तौबा क्योंकि विशानू ही एक ऐसा जाल है जिसमें वो नकाब भोश थस जाएगा जमाफ करना विवान लेकिन उस चुपई शक्ति के बारे में मुझे अके लिए ही पता लगाना पड़ेगा अच्छी बात तो यह है कि सर्वकाल ने मुझे उस चुपई शक्ति के बारे में एक सुराग दे दिया है बस एक बार वो चुपई शक्ति मुझे मिल जाए फिर मैं तुम्हे सफ सच बताऊंगा फिवान अखिर कौन से हो सकती है वो चीज जो खुदी अपना पिता है जो खुदी अपनी माता है जो सधियो पुराना है जो खुद अपना विधाता है क्या हो सकता इस पहे लिता जबाँ अरे खुशी तुम? अरे तुम यहां इतनी रात को या कर रही हो मैं मैं हाँ पानी पी ने आई थी लेकिन आम बताओ दे बुखिया आप यहां पे लिविंग रूम में इतनी रात को क्या कर रहे हो खेले अरे क्या बड़ पुड़ा रहे थे आप माता पिता सधियो पुराना मैं मैं तो बस मुझे नीन नहीं आ रही थी इसलिए मैंने बजन काना शुरू कर दिया वो मन को शांती मिलती है ना इसलिए आखिर वो विपन किस्टे चुर रहा है था और क्यों क्या हुआ ब्रो निशाना चुक के से गया है तुम्हारा मैं चाहूं तो निशाना गुड़ते वे पंच्छी पर भी लगा सकता हूं वैसे तुम्हारे लिए मैं एक ब्रेकिंग न्यूज लेकर आया हूँ उस लेटर में न्यूज, न्यूज तो न्यूज चैनल पर आता है न, लेटर में कब चाहने लगा जब से बालवीर मेरा हत्यार अपने घर में चुपा के रखने लगा वो नो ब्रो तुम गलत चमज़े, वो वेपन में ने चुराए नहीं था, वो तुम चिल चिल भाई, कहीं इस तूतू मेमे के चक्कर में वो ब्रेकिंग न्यूज कहीं ओल्ड न्यूज ना बन जाए ओ, गुड़ बाइंड तुमना सा कोई बहुत बड़ा गेम शुरू करने वाले है नंबी एनेंग खेलने के लिए तयार होटा बालवीर कौन जा गेम अर्यो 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 अधिर यूज देकर काट याले हो अर्यो अर्यो जो पुटार ने बड़ेगा आज तो अवरानी चेरा देख कर ही रहंगा अगर खुली आँखो से सूरज को देखोगे तो चहरा जल जाएगा विवान नहीं चलेगी, I promise क्योंकि विवान को सन्राइज और संसेट देखना हूँ, बहुत पसंद है मैं सन्राइज या संसेट वाला सन नहीं हूँ मैं जून की गर्वी वाला सन हूँ सो बी, कैफुल मुझे कैफुल रहने को बोल रहे हूँ और खुट फियरफुल होकर भाग रहे हूँ सिंबल जी बात है विवान, सूपर हीरो की आइडेंटिटी, हमेशा सीक्रेट रहनी चाहिए लेकिन दो सूपर हीरो की बीच में है, कैसा सीक्रेट? हम्.. अँँछ सुपरीफ। अँछ लोट प्रोड बाहना है तो भरोसी के रिष्टा बादोना मेरे साथ। पेड़ एक ऐसे जीव में छुपी है, जो खुद ही अपना पिता है, जो खुद ही अपनी माता है, जो सदियों पुराना है, जो अपना ही विधाता है, इस पहेली को सुल्जा लोगे तो उस द्वार तक पहुच जाओगे तांक यू विवार देवा करी का चांच ये नहीं प्या और फ्री में दैंक यू मुलकी निकल गए अब तमनासा कुंसा खेर फेलने वाली है तमनासा नकाप पोष्ण ने अगली योजना के बाए में विवान तो चेताब ने दे दिया है ठीक है कुछी मुझे हर पल की जानकारी देती रहो यो तम हमे कहां ले आई हो तमनासा पैमार हम लबरोटी जा रहे हैं लबरोटी लबरोटी नहीं लबरोटी री यानी प्रयोग साया यहां पर वे यानि खर बिमारी का इलाज ठुनते है लबरोटा री आजा अंदर चले कौन है आप लोग और अंदर कैसे आ गया और ये ये क्या पेन रखा है आप लोगोने किसी नाटक मंदली से आया हो क्या जाओ बाहर निकलो हम अंदर कैसे आये इस चीज की चिंता तुम मत करो बलकि फिक्र इस चीज की करो कि तुम लोग यहां से बाहर कैसे जाओगे हमें दिश्टर मत करिये हम यहां एक बहुत खतरनाग वाईरस का इलाज ढून रहे है जो पूरी दुनिया में फैल रहा है जरुत नहीं है तुम्हें वी शाबाशी मिलेगी सब बेहोशी हो गए ना? अब इस विशाणों के जहर से धरती लोग पे मचेगा कहर और मेरी जाल में फस जाएगा नकाब भोश झाल झाल झाल